दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Tech India Pe में। और दोस्तों आज के इस video में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि play store application को update kaise किया जाता है। दोस्तों आप सभी ने play store से एप्लीकेशन update करना तो सीख लिया होगा, लेकिन आज के इस video में मैं आप सभी को बताऊंगा कि play store application को update kaise किया जाता है। अगर दोस्तों आप भी सीखना और जानना चाहते हो कि play store application को update kaise किया जाता है, दोस्तों अगर आपके भी play store में कोई update आया होगा तो आप कैसे update कर सकते हो वो मैं आज के इस video में आप सभी को बताने वाला हूं। इसलिए दोस्तों video को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर से देखिए, video काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे इस YouTube channel Tech India Pe पर नए हो और आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel Tech India Pe को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों video के नीचे जो रेड कलर का बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। एंड गाइस साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को ज़रूर से अलाउ कर देना है ताकि मेरे हर एक आने वाली न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों हम आज के इस video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों play store application को update करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, तो दोस्तों video को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। दोस्तों अगर आप video को स्किप करोगे तो फिर आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है, इसलिए दोस्तों video को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर से देखिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको play store application को ओपन कर लेना होगा। तो चलिए सबसे पहले हम play store application को ओपन कर लेते हैं। और जैसे आप play store application को ओपन करते हो, यहाँ पर आपको play store application का होम पेज देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ से आपको इस एप्लीकेशन को update kaise करना है, तो इसके लिए दोस्तों आपको ऊपर में जो प्रोफाइल वाला आइकन देखने को मिल रहा होगा, ऊपर में देख सकते हो यहाँ पर मेरा प्रोफाइल वाला आइकन है। आप सभी को भी यहाँ पर अपना प्रोफाइल वाला आइकन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आ जाते हैं। और दोस्तों नीचे में आपको मल्टीपल ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ से आपको करना क्या है, तो सबसे नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेटिंग्स वाला। इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और जैसे आप सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हो फिर से आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ से आपको करना क्या है, तो सबसे नीचे में देख सकते हो आपको यहाँ पर अबाउट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा और इस ऑप्शन के अंदर आप सभी को चार पांच ऑप्शन और भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि play store, build version, उसके बाद डिवाइस सर्टिफिकेशन, ये सारे ऑप्शन इस अबाउट वाले ऑप्शन के अंदर आप सभी को देखने को मिल जाएंगे। तो सिंपली आपको अबाउट वाले बटन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आ जाते हैं। अब दोस्तों इस अबाउट वाले ऑप्शन के थर्ड में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तीसरे नंबर पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा play store version. यहाँ पर देख सकते हो play store version वाला ऑप्शन आ चुका है। और दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर मेरे play store के अंदर update भी आ चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हो update play store वाला ऑप्शन आ चुका है। इसका मतलब ये है कि मेरे play store में update आ चुके हैं। दोस्तों यहाँ पर आप अपने play store को ओपन करके अपना update चेक कर सकते हो और अगर आप चाहो तो यहाँ पर इस पर क्लिक करके आप इसे update भी कर सकते हो। और जैसे ही आप update कर लेते हो तो जो भी नए नए फीचर, नए नए ऑप्शन जो होंगे play store के अंदर ऐड हुए, वो सारे नए नए फीचर और नए नए जो ऑप्शन है वो आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप play store को update करके नए तरीके से play store का यूज़ कर सकते हो।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ चुके होंगे कि play store एप्लीकेशन को अपडेट कैसे किया जाता है। I hope कि video भी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, इसी तरह की यूज़फुल वीडियोज़ को देखना चाहते हो तो हमारे इस यूट्यूब चैनल Tech India Pe को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों डेली मैं यहाँ पर इसी तरह के यूज़फुल वीडियोस लाता रहता हूँ जिसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो दोस्तों आज के इस video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ। तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए। Good bye.